सुप्रभात प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। चलिए हम कुछ और पढ़ते हैं। हम पढ़ रहे हैं चैप्टर सूरज जल्दी आना जी, और आज उसमें हम पढ़ेंगे अगर ऐसा हो। तो आपको बताना है बच्चों, अगर ऐसा हो तो क्या होगा। प्रश्न है, अगर धूप ना हो तो क्या होगा? तो बताओ बच्चों, अगर धूप ना हो क्या होगा? अगर धूप ना हो तो अभी इसका अर्थ देख लेते हैं हम। तो बच्चों, इस प्रश्न का आ, आ, उत्तर होगा, अगर धूप ना हो तो धरती पर जीवन बड़ा ही मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल सही, अगर धूप ना हो तो क्या होगा? हमें विटामिन डी नहीं मिलेगी और चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा हो जाएगा, तो इससे हमारा जीवन बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगर हवा न हो तो क्या होगा? अब आपको बताना है कि अगर हवा ना हो तो क्या होगा। तो देखते हैं इसका उत्तर क्या होगा। अगर हवा न हो तो हम सांस नहीं ले पाएंगे। तो बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं, हम हवा में सांस लेते हैं और कई बार आपने ऐसा भी देखा होगा कि आप किसी बंद कमरे में चले जाएं, वहाँ पर बिल्कुल भी हवा ना हो तो आपका दम घुटने लगेगा। आपको ऐसा लगेगा कि मेरा दम घुट गया है, क्योंकि हवा के अभाव में मनुष्य, जीव जंतु, पशु पक्षी सब मर जाएंगे। जब हम हवा ही नहीं होगी तो हम सांस ही नहीं ले पाएंगे और हम सब मर जाएंगे। अगला प्रश्न देखिए क्या है, अगर पानी न हो तो क्या होगा? तो प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं, अगर पानी न हो तो हम सब प्यास से मर जाएंगे, क्योंकि पानी ही जीवन है, जल ही जीवन है। तो यहाँ पे हम लिख भी सकते हैं, जल ही जीवन है, जल ही जीवन है। अगला प्रश्न देखिए, अगर पेड़ पौधे न हो तो क्या होगा? अब हमें बताना है कि अगर पेड़ पौधे न हो तो क्या होगा।
बच्चों, आप सभी जानते हैं कि पेड़ पौधों से हमें खाना मिलता है। पेड़ पौधों से ही जीवन है। पेड़ हमें ऑक्सीजन भी देते हैं। तो पेड़ है तो हम हैं। देख सकते हैं पेड़ के बिना जीवन अर्थहीन है। अर्थहीन मतलब जीवन का कोई अर्थ नहीं रह जाएगा। अब हम अगला देखेंगे। कौन सा बहाना? अब बच्चों, आप भी जा पता है, कई बार ऐसा होता है कि आपका खेलने का मन है और आपको पढ़ाई भी करनी है, तो बच्चों आप बहाना बनाते हो ना खेलने के लिए, बस। तो देखो इसी तरह सूरज का अभी आने का मन नहीं है, वह बच्चों को क्या बहाना बनाकर मना करेगा। तो सूरज क्या बहाना बनाएगा सोचो, आप भी बहाना बनाते होंगे। देखो क्या बहाना बनाएगा वह। तो आप देखिए सूरज क्या क्या बहाने बनाएगा। आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है, आज मैं नहीं आ पाऊंगा, ये भी बहाना बना सकता है। या और क्या बहाना बना सकता है, आज मैं अपने दोस्तों के साथ खेल रहा हूँ, आज मैं नहीं आ पाऊँगा। तो वह दूसरा बहाना ये भी बना सकता है कि आज तो मैं अपने दोस्तों के साथ खेल रहा हूँ और आज मैं नहीं आ पाऊँगा। ठीक है बच्चों। कुहासा, मैंने आपको पहले ही बताया था, कुहासे का अर्थ है कोहरा या धुंध। कोहरा किस मौसम में छा जाता है? तो आप बताएंगे कि कोहरा किस मौसम में छा जाता है? बिल्कुल सही, सर्दियों में। सर्दियों में। सर्दियों में जो है कोहरा छा जाता है। अब अगला प्रश्न देखिए। सूख जा भाई सूख जा, तो क्या दिया गया है? मान लो कल स्कूल से घर आते हुए तेज बारिश में भीग गई।
तुम इन्हें कहाँ सुखाओगे? तो क्या हुआ? मान लो कल स्कूल से घर आते हुए तुम तेज बारिश में भीग गई, तुम इन्हें कहाँ सुखाओगे? अगर आप तेज बारिश में भीगेंगे तो आपके कुछ सामान भी भीगेंगे, जैसे आपकी कमीज, बस्ता, जूते। तो अब आपको बताना है कि आप इनको कहाँ सुखाओगे। तो देखिए, कमीज को आप कहाँ सुखाएँगे? घर पर रस्सी पर सुखाएँगे, रस्सी पर। बस्ता, बस्ता भी धूप में सुखाएँगे, वो भी रस्सी पर। जूते भी धूप में सुखाएँगे और रस्सी मतलब कमीज भी हम धूप में सुखाएँगे। ठीक है बच्चों, अब अगला देखिए, फर्क पहचानो। आपको फर्क पहचानना है। फीता फीका, फीता फीका, कुछ अलग लग रहा है आपको? हाँ, ये देखो, ये जो फीता में फ है इसके नीचे बिंदी है, लेकिन जो फीका में फ है उसके नीचे बिंदी नहीं है। तो अभी पढ़ लेते हैं। फीता और फीका दोनों शब्दों में अंतर है ना, इन्हें बोला भी अलग अलग तरह से जाता है। पहले फी में बिंदी लगी है, जबकि दूसरे फी में बिंदी नहीं है। नीचे कुछ ऐसे कुछ और शब्द दिए गए हैं, उन्हें बोल और सुनकर अंतर समझो। दोनों तरह का एक एक शब्द खुद भी जोड़ो। तो यहाँ पर हमें कुछ ऐसे शब्द दिए गए हैं जिसमें फ के नीचे बिंदी है और दूसरी तरह हमें कुछ ऐसे शब्द दिए गए हैं जिसमें फ के नीचे बिंदी नहीं है। तो जैसे कि काफ़ी, काफ़ी जब लिखा तो फ के नीचे बिंदी है। सफ़ेद, उसमें भी फ के नीचे बिंदी है। तारीफ, फ के नीचे बिंदी है। और एक नया शब्द हम जोड़ देते हैं, फरिश्ता। फरिश्ता जब हम लिखेंगे तो हम फ के नीचे बिंदी लगाएंगे, फरिश्ता। फरिश्ता का मतलब होता है एंजल, है ना, फरिश्ता। अब है फ वाले शब्द जिसमें फ के नीचे बिंदी नहीं, जैसे फिर, फैलना, फटना। और एक और शब्द बताओ बच्चों, वो शब्द हो सकता है आपका फल। फल मतलब फ्रूट्स। फल सभी को फल पसंद है, बिल्कुल, मुझे तो फल बहुत पसंद है। फ और ल, फल। और हमने इधर लिखा था फरिश्ता।
तो इस तरफ़ ये फरिश्ता और ये फल। तो चलिए बच्चों आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। आप अपनी पढ़ाई बहुत अच्छे से कीजिएगा और अपना ख्याल रखिए। Be happy, be safe. Thank you.